Hello everyone, this is Priya Mishra and welcome to JR Tutorials. तो कैसे हो बच्चों, मजे में हो? तो आज मैं सुनाने वाली हूँ आपको एक बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग सा स्टोरी हमारे हिस्ट्री के बारे में। ओके, सो ये है हमारे सिक्स स्टैंडर्ड हिस्ट्री का सेवेंथ चैप्टर जो कि है India during the Maurya period. ठीक है, हमारा इंडिया मौर्य पीरियड के टाइम पे कैसा था, उस टाइम पे कैसी अर्थव्यवस्था थी, क्या कैसे होता था, इसके बारे में हमें इस चैप्टर से पता चलने वाला है। ओके, सो ये है हमारा इस चैप्टर का लेक्चर नंबर वन और अभी हम दो टॉपिक्स कवर करने वाले हैं, बट इस लेक्चर में हम एक टॉपिक कवर करेंगे एंड इसके बाद जो सेकंड लेक्चर होगा उसमें हम हमारा सेकंड वाला टॉपिक क्लियर कर लेंगे। ओके, सो दो ही दो ही लेक्चर का ये बनने वाला है चैप्टर, दो लेक्चर में इजीली खत्म होने वाला है। ओके, सो बहुत ही छोटा सा चैप्टर है, इसे इंटरेस्ट के साथ पढ़ना है, एकदम ध्यान से इधर पे कॉन्सेंट्रेट करो। चलो सो फर्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं। इसमें क्या दिया हुआ है हमें, the Greek empire Alexander invasion. Okay, so Alexander जो था, अलेक्जेंडर नाम का एक इंसान था, ठीक है। सो उसको समझ लो कि एक अलेक्जेंडर बहुत ही बड़ा सा एक आदमी था। ओके, और उसका सपना क्या था कि मैं पूरी दुनिया पे राज करूं, पूरी वर्ल्ड पे मैं राज करूं, मैं इकलौता राजा रहूं और मैं सारी कंट्रीज को, सारे स्टेट, सारी कंट्रीज को जीत जाऊं और मैं इकलौता राजा बनूं। ठीक है, सो इसकी ये राज्य कथा की कहानी हम इस वाले चैप्टर में स्टडी करने वाले। ओके, चलो, तो सबसे पहले क्या हुआ था कि अलेक्जेंडर नाम का एक इंसान था। ओके, सो वो कहाँ पे से आया था? अलेक्जेंडर जो ग्रीक इंसान था, जो ग्रीक से आया हुआ था, वो सबसे पहले हमारे इंडिया में बाकी सारे कंट्रीज से जीतते हुए वो हमारे इंडिया की तरफ बढ़ रहा था। ठीक है, एंड सबसे पहले वो इंडिया में कहाँ पे आया? इंदूस वैली के पास। ठीक है, इंदू नदी, सॉरी इंदूस वैली, सिंधु नदी, सिंधु नदी के बारे में आपने पढ़ा है प्रीवियस चैप्टर में। ठीक है, सो वो वहां पे पहुंचा। ठीक है, अब वहां पे से गुजरते हुए उसने पंजाब को भी जीत लिया। ठीक है, पंजाब को जीतते हुए जब वो आगे बढ़ रहा था तो वो धीरे धीरे हमारे जो छोटे मोटे स्टेट के जो राजा वगैरह थे, जो हमारे उस टाइम पे जो अलग अलग छोटे राजा, बड़े राजा, जो भी राजा होते थे, उन सभी को वो क्या करते जा रहा था, हराते जा रहा था। ठीक है, वो हराते हराते आगे बढ़ते जा रहा था हमारे पूरे इंडिया को अपने कब्जे में लेने के लिए, पूरे इंडिया को अपने अंडर में लेने के लिए। ठीक है, तो बहुत इंटरेस्टिंग है, ध्यान से सुनो। ओके, तो जब वो पंजाब से जीतते हुए और आगे बढ़ा तो कुछ राजाओं ने उसके ऊपर हमला करना शुरू कर दिया। ठीक है, फिर भी वो उनसे भी लड़ते हुए और आगे की तरफ और एकदम बल बुद्धि के साथ आगे बढ़ते हुए जा रहा था। बट ये इतना इजी है क्या कि वो बहुत ही इजीली हमारे इंडिया पे राज करे? नहीं। तो जब वो इंडिया में लड़ रहा था और आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा था, जब पूरे इंडिया को अपने अंडर में हड़पने की कोशिश कर रहा था, तब जो उनके सैनिक थे उन्होंने अपना हिम्मत धीरे-धीरे हारना शुरू कर दिया था। क्योंकि जब वो लड़ाई करते हैं, अब लड़ाई में आप लोगों को पता है, आप लोगों ने महाभारत, रामायण ये सब की लड़ाइयाँ देखी है, है कि नहीं? अभी थोड़े टाइम पहले ही लड़ाई हुई है, विश्व युद्ध जो आ, कौन से तो दो कंट्रीज का हुआ था, मुझे नाम अभी याद नहीं आ रहा है, बट आप लोगों को पता है जो विश्व, अब जब झगड़े होंगे दो लोगों के बीच में, दो स्टेट दो कंट्रीज के बीच में जब लड़ाई होगा तो क्या होगा, बहुत सारे लोग मरेंगे, मरने जा, मरते जाएंगे, मरते जाएंगे। और इससे क्या होने लग गया था, जब लड़ाई होने लग रही थी अलग-अलग राजाओं और इनके बीच में, अलेक्जेंडर के सेना के बीच में, तो क्या होते जा रहा था, धीरे-धीरे उनकी संख्या भी थोड़ी कम होते जा रही थी और उनका जो हिम्मत था वो धीरे-धीरे टूटता जा रहा था। ठीक है, वो हिम्मत हारने लग गए थे उनके सैनिक। तो वो क्या किया, जो उधर के जो अलग-अलग सैनिक थे, जहां-जहां से जीत रहा था वो, उनके सैनिकों को भी वो क्या करने लग गया था, अपने टीम में, अपने अंडर में लेने लग गया। बट इन लड़ाइयों के कारण उनके जो सैनिक थे वो धीरे-धीरे अपना हिम्मत हारने लग गए और हिम्मत हारने की वजह से वो क्या बोलने लग गए थे कि हम चले जाएंगे, हम वापस अपने घर की तरफ चले जाएंगे। तो जब वो वापस अपने घर की तरफ जाने लग रहे थे तो वो उनको बहुत ज्यादा प्रेशर और उन पे बहुत ज्यादा प्रेशर डाल के, उन पे झगड़ा करके, उनके ऊपर चिल्ला के उनको वापस अपने टीम में ला रहा था और उन्हें युद्ध करने पे मजबूर कर रहा था। उसी के साथ साथ जब वो आगे अलग-अलग स्टेट को जीतते हुए जा रहा था तो वो क्या कर रहा था, जो बड़े-बड़े सैनिक थे उनको क्या कर रहा था कि वो उन स्टेट पे रक्षा करने के लिए, उन स्टेट को रक्षा करने के लिए उनको वहां पे बिठा के चले जा रहा था। ठीक है, इसी तरह से वो बड़े-बड़े लोगों को बिठाते बिठाते आगे अपने रास्ते की तरफ जा रहा था। बट जब वो आगे जा ही रहा था तब तक में ऐसा टाइम आया कि उसे वापस जाना पड़ा अपने कंट्री में। ठीक है, अपने कंट्री में जाने का जो रास्ता था उस टाइम पे, उसी समय उसका क्या हो गया, देहांत हो गया। ठीक है, उस टाइम पे वो मर गया। अब वो कौन सी सदी थी उसकी मरने की, वो अभी हम देखने वाले हैं। ओके, तो जब वो वाप, वापस जा रहा था तब कौन से ईस्वी सन, कौन से बीसी में वो मर गया, एक सेकेंड, थ्री ट्वेंटी थ्री बीसी में। ठीक है, थ्री ट्वेंटी थ्री बीसी में वो क्या हो गया, उसका देहांत हो गया, वो मर गया। ठीक है, जब वो मर गया तो उस टाइम पे भी क्या हुआ था कि अगर वो हमारे इंडिया में नहीं आता तो आपको पता है क्या, अभी तक, अभी तक नहीं, शायद उस टाइम पे हमारी अर्थव्यवस्था अच्छी तरह से नहीं चल पाती, क्योंकि वो यहाँ आया इसी के कारण जब वो अब यहाँ आया है, अलग-अलग राज्य को जीतेगा, राज्य को जीतने के बाद आप लोगों को पता है, आपने बहुत सारी सीरियल और स्टोरीज में देखा होगा कि जो राजा जिस भी राज्य को जीत लेता है उस राज्य का जितना भी धन होता है वो क्या करता है, वो सारा हड़प लेता है, ठीक है। अब वो जब वो सारे धन को हड़पेगा तो उसको पहुंचाने के लिए उसको अपने कंट्री तो भेजना पड़ेगा, है कि नहीं, उसे अपने कंट्री में भेजना पड़ेगा। तो इसके लिए वो क्या करता था, उसने रेल व्यवस्था बनाई, ठीक है, रेल व्यवस्था बनाई। इससे क्या हुआ कि हमारे इंडिया को, वो मर जाने के बाद हमारे इंडिया को भी बहुत ज्यादा बेनिफिट हुआ। इसके कारण क्या करती थी, इंडिया ने अपने दूसरे देशों के साथ अपनी अर्थव्यवस्था में लगाव किया, ठीक है। उन्होंने अपने अपने कंट्री से दूसरे कंट्री पे चीजें पहुंचाई, दूसरे कंट्री से अपने कंट्री पे, मतलब कि आयात आयात और भेजना, लाना, भेजना, ये सारी चीजें में बहुत ज्यादा क्या होने लग गया था, इंपोर्ट एक्सपोर्ट बहुत ही अच्छी तरह से व्यवस्था बढ़ने लग गई थी, ठीक है। उसी के साथ साथ हमारे इंडिया को क्या होने लग गया था, बहुत ज्यादा प्रॉफिट होने लग गया था। और आपको पता है उस टाइम पे क्या होता था कि जो आ, राजा महाराजा जो अपने पैसे बनाते थे, ठीक है, अपने पैसे जो बनाते थे वो किस प्रकार का होता था, उनके पैसे एक कॉइन के जैसा होता था, ठीक है, कॉइन के जैसा होता था। और वो क्या करते थे, एक तरफ जो जो जिस राज्य का मतलब जिस राज्य का जो राजा है वो कर, वो क्या करता था, अपना जो फेस है उसका अपनी मूर्ति जो होती है उसे एक तरफ बनाता था और उसी के साथ साथ उनके जो भगवान है उसे दूसरी तरफ बनाता था, ठीक है। तो उनके सिक्के का आकार इस तरह से होता था, जैसे कि आपको पता है ऐसा गोल सा सिक्का होगा तो एक तरफ वो राजा, ठीक है, एक तरफ वो राजा और दूसरी तरफ दूसरा जो सिक्के का आ, हिस्सा होगा उसमें उनके जो भगवान थे उसको बनाता था। और इसी पैटर्न को क्या करते थे, अलग-अलग हमारे कंट्री के भी राजा ने इसी पैटर्न को फॉलो करना शुरू कर दिया था। और उसी के साथ-साथ जो अलेक्जेंडर था उसने भी इसी प्रकार के अपने सिक्के बनाए थे और इसी प्रकार से वो क्या करता था, आयात निर् क्या बोलते हैं उसे <laughs> इंपोर्ट एक्सपोर्ट, ओके। सो जब उनके पैसे बनने लग गए थे तो इससे क्या सुविधा होने लग गई कि लोगों को एक इजी हो गया, लोगों को कोई चीज को खरीदना या बेचना, इस चीज में बहुत ज्यादा सुविधा आने लग गई थी, ठीक है। तो ये चीज भी अलेक्जेंडर की वजह से होने लग गया था कि वो पैसे बनाता था और वो पैसे क्या करता था, लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करता था। इससे लोग क्या करते थे, चीजों को खरीदना शुरू कर दिया, बेचना शुरू कर दिया। इससे क्या होने लग गया था कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट में बहुत ज्यादा सुविधा होने लग गई थी। उसी के उसी के साथ साथ जब उन्होंने ट्रेन का आविष्कार किया, ठीक है, ट्रेन के रेल व्यवस्था बनवाई, तो उससे भी बहुत ज्यादा सुविधा हुई, हमारे इंडिया को भी बहुत ज्यादा सुविधा हुई। उसी के साथ साथ जो अलग-अलग कंट्रीज थी उनसे भी हमारा रिश्ता बहुत अच्छा होने लग गया, क्योंकि हम अपनी चीजें उनको दे सकते हैं, उनकी चीजें अपने ले सकते हैं, है कि नहीं। तो इस चीज से बहुत ज्यादा सुविधा होने लग गई थी, ठीक है। उसी के साथ साथ बहुत सारे अलग-अलग कंट्रीज भी इस चीज का बहुत ज्यादा फायदा उठाने लग गए थे, ठीक है।
इस चीज का बहुत ज्यादा फायदा उठाने लग गए थे। उसके बाद आपको पता है जिस जगह पे वो मरा था, वापस जाते टाइम, वापस जाते टाइम थ्री ट्वेंटी थ्री बीसीई में क्या हो गया था, उसका डेथ हो गया था। और वो जब वापस जा रहा था, वो जगह का नाम क्या था, बेब्रॉन, ठीक है, बेब्रॉन इस जगह पर नाम था। और उसका आज का नाम क्या है, आज हम उसे किस स्टेट के नाम से, किस कंट्री के नाम से जानते हैं, इराक के नाम से जानते हैं, ठीक है। सो वापस जाते टाइम इराक में क्या हो गया था, उसका देहांत हो गया था, ठीक है। सो देहांत होने के बाद क्या हुआ, चलो, सो देहांत होने के बाद जो अलग-अलग कंट्रीज थे इन चीजों का क्या करने लग गए थे, तेजी से उपयोग करने लग गए थे। उनके रेल व्यवस्था का भी उपयोग करने लग गए। उन्होंने अपने अपने कॉइन्स बनाना शुरू कर दिया। जो जिस जिस स्टेट का राजा था उस जगह पे उन्होंने अपने अपने मोहर बनाना शुरू कर दिया, अलग-अलग तरह तरह के, ठीक है, जैसे अपने पिक्चर का एंड एक तरफ अपने भगवान का, इस तरह से उन्होंने अपने अपने मोहर बनाना शुरू कर दिया था, ठीक है। सो इस चीज के वजह से हमारे अर्थव्यवस्था में क्या हुई थी, बहुत ज्यादा सुविधा हुई थी। और इसी पैटर्न को क्या करते थे अलेक्जेंडर एंड उसी के साथ साथ इंडिया के किंग्स जो थे, हमारे इंडिया के जो राजा थे उस टाइम के, वो भी इसी पैटर्न को क्या करने लग गए थे, फॉलो करने लग गए थे। Okay, so I hope so कि आप लोगों को ये स्टोरी में बहुत ज्यादा अच्छा लगा हो, बहुत मजा आया होगा। ओके, चलो, सो इसके बाद हमारा सेकंड टॉपिक क्या है उसके बारे में जानते हैं, मौर्य समाज के बारे में, ठीक है, मौर्य एम्पायर के बारे में। जब वो मौर्य मौर्य कार्यकालीन था उस टाइम पे क्या-क्या होता था, इससे भी हम हमारे नेक्स्ट लेक्चर के स्टोरी में बहुत ही इंटरेस्ट के साथ जानेंगे। आई होप सो कि आप लोगों को आज का लेक्चर अच्छा लगा हो, और अच्छे अगर अच्छा लगा तो क्या करना है आपको, लाइक जरूर से करना है, सब्सक्राइब जरूर से करना है और अपने सारे फ्रेंड से शेयर भी जरूर से करना है। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।